हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ two B H K plus study का इंटीरियर, जो कि हमने किया है mahagun mantra 2 में। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो।
देख सकते हैं हमारी मेन एंट्री है। अगर एंट्री की बात करूँ तो यहाँ पर हमने पीवी के लूवर्स लगाए हुए हैं, जिसके अंदर हमने प्रोफाइल लाइट और यहाँ पर हमारा एक ये स्टील का गेट आ जाता है कुछ इस तरीके से। आपको ये पूरा दरवाज़ा और एंट्रेंस नज़र आएगी।
तो ये अंदर वाला जो दरवाज़ा है कि बिल्डर ने दिया था वो थोड़ा लो क्वालिटी का था, तो हमने मेन डोर अपना चेंज कर दिया है पूरा, जिसके अंदर हमने दोनों तरफ लेमिनेट लगाई हुई है। ये टी प्रोफाइल का हमने कुछ इस तरीके से डिजाइन डाला हुआ है। तो फिर जैसे ही आप ये एंटर करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको फोयर नज़र आएगा।
आप ये एंट्री करेंगे तो यहाँ पर ये स्पेस दिया हुआ है, तो हमने इस पर एक ये फोयर बनाया हुआ है जिसमें अपनी एम डी एफ की ड्यूको फिनिश जाली और इसमें पीछे लाइट लगाई हुई है।
अगर मैं सीधे एंट्री की बात करूँ तो हमारा ड्राइंग डाइनिंग स्पेस आता है। इसमें हमने क्या किया है, यहाँ पर एक मूवेबल चार बाय तीन की एक सूरज बनाई हुई है कुछ इस तरीके से। दो कलर हमने इसमें यूज़ किए हैं, एक ये जो आप देख रहे हैं पूरा ब्राउन चल रहा है और सामने अपना ये ऑफ वाइट चल रहा है। अगर मैं इसके अंदर की बात करूँ तो हमने कुछ इस तरीके से इसमें डिवीजन दिए हुए हैं जिसके अंदर अपनी शूज़ वगैरह आप रख सकते हैं। अगर मैं फॉल सीलिंग की बात करूं तो यहाँ पर हमने एक ये बेसिक चारों तरफ पट्टा बनाया हुआ है जिसके अंदर लाइट आती है हेवल्स की और एक ही कोव लाइट आती है। जो फैन वगैरह है बिल्डर के प्रोवाइडेड फैन है। तो इसको आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते ही ये हमारे सामने जो स्पेस है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हमने एक ये मंदिर बनाया है। अगर मैं मंदिर की बात करूँ तो इसकी हाइट छः फीट और ऐसे दो फीट का है। ये भी आपका रिमूवेबल है, मतलब मूवेबल है, आप जहाँ पर भी इसको चाहें उधर शिफ्ट कर सकते हैं। अगर मैं मंदिर के शटर की बात करूँ तो यहाँ पर हमने कुछ गणेश जी, ऊपर अपनी बैल आ जाती हैं, नीचे स्वास्तिक का निशान आ जाता है। इसके अगर मैं अंदर की बात करूँ तो आपको कुछ इस तरीके से हैंडल लेस शटर खोलने हैं और यहाँ पर हमने ये स्पेस बनाया हुआ है, यहाँ पर अपने भगवान जी रख सकते हैं। पीछे हमने जाली लगाई हुई है अपने ओम के डिजाइन के साथ कुछ इस तरीके से। और अगर मैं नीचे के सेक्शन की बात करूं तो यहाँ पर हमने एक ये ट्रे दी है जिसके ऊपर आप अपनी प्लेट रखकर पूजा कर सकते हैं। उसके नीचे हमारी ये ड्रॉर आ जाती है, उसके नीचे हमारी ये बेसिक स्टोरेज आ जाती है कुछ इस तरीके से, जहाँ पर अपना ये सामान रख सकते हो। फिर जैसे ही ये हमारा हमने यहाँ पर हमारा एल शेप सोफा आ जाएगा और यहाँ पर ये स्पेस दिया हुआ है सबने, तो हमने इसके ऊपर शटर बना दिए हैं और इसके अंदर प्लाई रख दी है क्योंकि वो जो जगह बनी हुई थी वो बहुत ज़्यादा अनइवन थी। मैं बात करता हूँ इसके टीवी पैनल की, तो यहाँ पर जो ये पूरी वॉल थी इस पर हमने ये टीवी कैबिनेट बना दिया है। अगर टीवी कैबिनेट की बात करूँ तो हमने यहाँ पर दो कलर की लेमिनेट यूज़ की है। यहाँ पर ये हाई ग्लोस लेमिनेट आ जाती है ब्राउन कलर की और अपनी ये पीछे मैट आ जाती है, ये लूवर से आते हैं आपके। ऊपर में एक ये सेल्फ आती है डेकोरेटिव सेल्फ, इसके अंदर भी हमने अगर आप देखेंगे तो प्रोफाइल लाइट लगाई हुई है। अगर मैं नीचे की बात करूँ तो यहाँ पर हमने ये तीन ड्रॉर स्टोरेज बनाई हुई है। अगर मैं इसके अंदर की बात करूँ तो कुछ इस तरीके से आपको ये स्टोरेज मिल जाती है और यहाँ पर अपने सेटअप बॉक्स वगैरह आप रख सकते हो। अगर इसके साइड की बात करूँ तो इसमें हमने यहाँ पर तीनों तरफ अपने स्ट्रिप लाइट का प्रोविज़न दिया हुआ है। अगर मैं इस दरवाजे की बात करूं तो ये दरवाज़ा क्योंकि यहाँ पर टीवी कैबिनेट के साथ अटैच था, ये हमारा स्टडी रूम है, तो हमने इसको इस पर भी लेमिनेट कर दिया है और अपने ग्रूव डाल दिए हैं जिसके अंदर हमने ब्लैक कलर का पेंट कर दिया है और जो इसका जो फ्रेम है इसकी हमने पेनलिंग कर दी है।
फिर हम ये बात करते हैं किचन की। तो अगर मैं किचन की बात करूँ तो यहाँ पर बिल्डर ने अपना एक पत्थर दिया हुआ था और यहाँ पर जो स्पेस है यहाँ पर अपनी सिंक दी हुई थी, यहाँ पर एक वॉल थी। अगर मैं बात करूँ यहाँ की तो आपने अगर ये लेआउट देखा है तो यहाँ पर एक पूरी वॉल थी, हमने वो वॉल निकाल दी और वहाँ पर बना दी, उसकी जगह पर हमने ये बना दी है क्रॉकरी। अगर मैं क्रॉकरी की बात करूँ तो हमने यहाँ प्रोफाइल शटर शटर लगाए हुए हैं, जिसमें ऊपर हमारे रोज़ गोल्ड कलर के अपने शटर आ जाते हैं, नीचे रोज़ गोल्ड के साथ फ्लूटेड शटर आ जाते हैं। अगर मैं इसके अंदर की बात करूँ तो आपको ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, जिसके अंदर हमने यहाँ पर ये अपनी प्रोफाइल लाइट लगा दी है और ये ग्लास का सेल्फ आ गए हैं। तो इस इस तरीके से आपको एक क्रॉकरी नज़र आएगी। नीचे हमने ये फ्लूटेड ग्लास लगाए हुए हैं। अगर मैं इसकी भी अंदर से बात करूँ तो सेम वैसे ही हमने नीचे और ऊपर में ग्लास के सेल्फ लगाए हुए हैं। तो इस तरीके से आपको एक क्रॉकरी नज़र आएगी। इस तरीके से आपको एक क्रॉकरी नज़र आएगी। क्रॉकरी के बाद जो ये स्पेस बचता है, यहाँ पर हमने वुडन की पैनलिंग की हुई है, जो हमारी दरवाजे चल रहे थे उसी से हमने मैच की है। इसमें भी हमने यहाँ पर स्पॉट लाइट का प्रोविजन दिया है। अगर आपको यहाँ पर हैंगिंग चाहिए तो आपकी हैंगिंग लाइट भी आ जाएगी। और ये जो स्पेस मिल गया, ये जो वॉल है आपकी पूरी, इस पर आप अपनी डाइनिंग लगा सकते हैं। फिर ये हम एंटर करते हैं किचन में। अगर मैं किचन की बात करूँ तो यहाँ हमारा चिमनी का स्पेस, दोनों तरफ में हमने ये ग्लास के शटर लगाए हुए हैं हाइड्रोलिक वुडन फ्रेम के साथ, कुछ इस तरीके से। और ऊपर में पूरी हमने लॉफ्ट स्टोरेज बना दी है, इसमें भी हमने प्रोफाइल लाइट लगाई है। अब इसके कनेक्शन नहीं हुए हैं तो वो हो जाएंगे। साथ में हमने यहाँ पर ये पत्थर चेंज किया है और इसके पीछे में हमने चार बाय दो की टाइल लगाई है। और इसके नीचे की बात करूँ तो यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से आपको टेंडम innotech basket दे दी है। ये अपनी चार बास्केट आ जाती हैं, एक दो तीन चार। ये अपना कॉर्नर स्पेस, यहाँ पर एक ये बॉटल पुल आउट, यहाँ पर भी एक एक्स्ट्रा innotech टेंडम दी हुई है। और इसके नीचे आप ये वेंटिलेशन जाली देख रहे हो, इसके पीछे आप, आती है आपकी बीकर बास्केट। तो यहाँ पर आप हमने स्पेस दिया है बीकर बास्केट के लिए। और इस साइड की अगर बात करूँ तो यहाँ पर हमने बेसिक स्टोरेज दे दी है। यहाँ पर ये बेलकनी का एक्सेस है, बेलकनी को हमने एल्युमिनियम से कवर कर कर अपनी जो सिंक है वो इधर शिफ्ट कर दिया है। अगर मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पर भी हमने सेम स्टोरेज बनाई हुई है। और इस साइड में हमने यहाँ पर अगर आप देखें तो जी टी पी टी एक लगाई हुई है, यहाँ पर सिंक, नीचे स्टोरेज आ जाती है। कुछ इस तरीके से आपको स्टोरेज मिल जाएगी पूरी। तो फिर हम चलते हैं अपने बेडरूम्स की तरफ। तो ये हमारा आता है एक दो बेडरूम आते हैं, यहाँ पर एक ही कॉमन टॉयलेट है। अगर मैं इस फर्स्ट बेडरूम की बात करूँ तो यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से एक ये पूरी बिल्डर स्पेस में वार्डरोब बनाई है। वार्डरोब में हमने दो कलर की लेमिनेट यूज़ की हुई है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो हमने ब्राउन कलर की लेमिनेट, जिसमें हमने ग्रूव का डिज़ाइन डाला हुआ है और इसके अंदर हमने ब्लैक पेंट किया है। कुछ इस तरीके से रोज़ गोल्ड और अपना ब्लैक का हैंडल आ जाता है। अगर मैं इसके अंदर के सेक्शन की बात करूँ तो हमने यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पर दो ड्रॉर आती है, ये पूरी स्टोरेज है। यहाँ पर अपना हैंगर, यहाँ पर स्टोरेज। अगर मैं इसकी लॉफ्ट की बात करूँ तो लॉफ्ट भी अगर आप देखेंगे तो हमने ये पूरी जो अपना ऊपर बीम का स्पेस रहता है पूरा अंदर तक हमने स्टोरेज को यूज़ किया हुआ है। कुछ इस तरीके से आपकी स्टोरेज बनी है। इसकी जस्ट अपोजिट वॉल जो आपकी दरवाजे के ऊपर वाली है, इसमें हमने पूरी में अपनी ये लॉफ्ट स्टोरेज बना दी है। सेम मैचिंग के हमने
वार्डरोब वाले हैंडल लगाए हुए हैं। और इस रूम में भी हमने एक ये एक वॉल को अलग कलर कर दिया है और सारी हमारी सेम वॉल है। उसी तरीके से ड्राइंग रूम में भी एक वॉल को हमने हाईलाइट येलो कलर कर दिया है और हमारी सेम है सारी। फिर हम चलते हैं हमारा मास्टर बेडरूम में। मास्टर बेडरूम में तो यहाँ पर भी हमने एक ये अलग कलर करा हुआ है और सेम जैसे उस वार्डरोब बनाई थी अपने वैसे ही हमने इस रूम में भी एक बिल्डर स्पेस में वार्डरोब बनाई है। ये हमारा मास्टर बेडरूम है।
दोस्तों
आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।